नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है तेईस जून, शुक्रवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। मोदी के लिए व्हाइट हाउस में स्टेट डिनर, जिल बाइडेन सहित 200 गेस्ट शामिल। पीएम मोदी अमेरिकी संसद में बोले, भारत जल्द बनेगा तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। शाह ने बुलाई मणिपुर के हालातों पर बैठक। पटना में नीतीश के घर विपक्ष की महाबैठक शुरू, पंद्रह दलों के नेता मौजूद। और सचिन पायलट के बाद वेणुगोपाल सीएम गहलोत से मिले, सुलह के फॉर्मूले पर चर्चा। और अब खबरें विस्तार से। पीएम मोदी और राष्ट्रपति बाइडेन ने दोनों देशों की पार्टनरशिप, दोस्ती और महान देशों के विकास और साझेदारी के लिए पोस्ट किया है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और फर्स्ट लेडी जिल बाइडेन ने पीएम नरेंद्र मोदी के लिए व्हाइट हाउस में स्टेट डिनर रखा। मोदी का अमेरिका दौरे का ये तीसरा दिन था। इस मौके पर उन्होंने डिनर के लिए आभार जताया। उन्होंने कहा, खास सत्कार के लिए मैं दिल से आभारी हूँ। धीरे धीरे दोनों देशों के लोग एक दूसरे को बेहतर समझ रहे हैं। मोदी ने इस दौरान जिंजर वाटर पिया। इसमें फर्स्ट लेडी जिल बाइडेन समेत 200 गेस्ट मौजूद रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार देर रात अमेरिकी संसद को दूसरी बार संबोधित किया। इस दौरान अमेरिकी सांसदों ने तालियों की गड़गड़ाहट के साथ उनका स्वागत किया। उन्होंने अपने भाषण की शुरुआत में संसद को धन्यवाद दिया। भारत और अमेरिका के रिश्तों पर बोलते हुए उन्होंने कहा, एआई का मतलब है अमेरिका और इंडिया। पीएम मोदी ने कहा कि भारत और अमेरिका पर मार्टिन किंग, लूथर और गांधी का प्रभाव है। जल्द ही भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा। मणिपुर में जारी हिंसा के बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने 24 जून को सर्वदलीय बैठक बुलाई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने इस पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि बैठक ऐसे समय में हो रही है जब पीएम मोदी अमेरिका की यात्रा पर हैं। इससे पता चलता है कि ये बैठक पीएम के लिए महत्वपूर्ण नहीं है। लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी के खिलाफ मजबूत मोर्चेबंदी के लिए विपक्षी दलों का पटना में पहली बार महाजुटान हो रहा है। सीएम नीतीश कुमार के आवास पर विपक्ष की बैठक शुरू हो गई है। विपक्षी एकता बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, एनसीपी चीफ शरद पवार, माकपा महासचिव सीताराम येचुरी, सपा प्रमुख अखिलेश यादव, शिवसेना यूबीटी अध्यक्ष झारखंड मुक्ति मोर्चा नेता Hemant Soren, TMC chief Mamata Banerjee, DMK प्रमुख एम के स्टालिन, आप संयोजक अरविंद केजरीवाल, पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती, वाम लीडर दीपांकर भट्टाचार्य, डी राजा समेत अन्य नेता मौजूद हैं। बैठक में बीजेपी के खिलाफ देशव्यापी गठबंधन पर चर्चा होगी। नीतीश के एक के खिलाफ एक फॉर्मूले पर भी मंथन होगा। सीट बंटवारे, गठबंधन का नाम और अन्य मुद्दों पर भी विपक्षी नेता बातचीत करेंगे। सभी नेता अपने अपने एजेंडे भी मीटिंग में रखेंगे, जिस पर माथापच्ची होने के आसार हैं। बैठक के बाद सभी नेता साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे।
दिल्ली में सचिन पायलट की केसी वेणुगोपाल से मुलाकात के बाद राजस्थान में सुलह के फॉर्मूले पर चर्चा हो गई है। गुरुवार को दिल्ली में सचिन पायलट के साथ बातचीत के बाद संगठन महामंत्री केसी वेणुगोपाल जयपुर पहुंचे। हालांकि बहाना तो शादी में शामिल होने का था, परंतु मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ एक घंटे से ज्यादा लंबी वार्ता हुई। मुलाकात के अलग अलग सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। बता दें कि गुरुवार को संगठन महामंत्री केसी वेणुगोपाल पीडब्ल्यूडी मंत्री भजन लाल जाटव की बेटी के विवाह कार्यक्रम में शामिल हुए। वेणुगोपाल ने दावा किया कि सब ठीक है और सभी मिलकर चुनाव लड़ेंगे। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने गर्भवती महिलाओं, प्रसूताओं एवं शिशुओं को दी जा रही स्वास्थ्य सेवाओं की ऑनलाइन ट्रैकिंग, रिपोर्टिंग और मॉनिटरिंग के लिए पीसीटीएस मोबाइल ऐप तैयार करवाया है। इसमें दौसा जिले की करीब बारह सौ सतासी आशाएं सभी गतिविधियों की एंट्री सीधे ऐप पर कर सकेंगी। इसके लिए जिला स्तर पर डीएनओ तथा ब्लॉक स्तर पर बीएनओ आशाओं का सहयोग करेंगे। ऐप के माध्यम से आशाएं मोबाइल पर स्वयं के क्षेत्र की महिलाओं और बच्चों से संबंधित स्वास्थ्य सेवाओं की डे टू डे रिपोर्टिंग कर सकेंगी और इस कार्य की मॉनिटरिंग भी की जा सकेगी। हिमाचल में मानसून की दस्तक से पहले ही बारिश हो रही है। शिमला शहर को धुंध ने अपने आगोश में ले लिया है। इससे विजिबिलिटी 25 मीटर भी नहीं रही। सुबह के वक्त शिमला सहित अन्य क्षेत्रों में भी बारिश हुई। विभाग के अनुसार ये प्री मानसून की बारिश है। अगले चार से पाँच दिन में मानसून भी प्रदेश में दस्तक दे सकता है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने कल से भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। कल के लिए प्रदेश के कुछ एक स्थानों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 25 और 26 जून के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश में अगले पाँच छह दिन मौसम खराब बना रहेगा। सीबीआई अधिकारी बनकर 10 लाख रुपए की मांग करने के मामले में सीबीआई ने गुरुवार को झेजपुरी गांव से दो लोगों को गिरफ्तार किया है। सीबीआई ने भरतपुर जिले के कामा में पिछले तीन दिन से डेरा डाला हुआ है। आरोपी मोहित खान व साहिल दोनों ही थाना कैथवाड़ा क्षेत्र के झेंझपुरी गांव के रहने वाले हैं। आरोपियों ने फेसबुक पर लड़की बनकर दोस्ती की और मैसेंजर के माध्यम से वीडियो चैट किया। वीडियो चैट से अश्लील वीडियो रिकॉर्ड किया, फिर सीबीआई अधिकारी बनकर दुष्कर्म के मामले में फंसाने की धमकी देकर 10 लाख रुपए मांग रहे थे। जयपुर के हेरिटेज निगम मुख्यालय में चल रहा मेयर मुनेश गुर्जर और कांग्रेस पार्षदों का धरना गुरुवार को खत्म हो गया। धरने को लेकर कांग्रेस विधायकों से प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने दो बार चर्चा की। रंधावा ने हेरिटेज मेयर मुनेश गुर्जर और पार्षदों को भरोसा दिलाया कि दो दिन में एडिशनल कमिश्नर राजेंद्र वर्मा के मामले की जांच कर कार्यवाही की जाएगी। इस पर पार्षदों ने कहा कि वे दो की बजाय दस दिन इंतजार कर सकते हैं, लेकिन उनकी मांगों को प्राथमिकता दी जाए। वहीं पार्टी में अब भी सब ठीक नहीं होने के संकेत मंत्री व जिलाध्यक्ष प्रताप सिंह खचरियावास ने दिए हैं। राजस्थान में चुनावी साल के दौरान मुख्यमंत्री आम जनता को खुश करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहते। यही कारण है कि विधानसभा चुनाव से पाँच महीने पहले सरकार ने प्रदेश के 401 सरकारी कॉलेजों में ओपन जिम स्थापित करने का फैसला किया है। इनके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 18 करोड़ 4 लाख रुपए की वित्तीय स्वीकृति जारी की है। इससे पहले सरकार ने जोधपुर के अमृतलाल स्टेडियम चैनपुरा को स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और राजसमंद जिले के नाथद्वारा में कुश्ती अकादमी और स्टेडियम का निर्माण करने का फैसला किया है। इसके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने 36 करोड़ रुपए के वित्तीय स्वीकृति प्रदान की है।
राजस्थान के जयपुर, जोधपुर व अजमेर डिस्कॉम में अधिकारियों के प्रमोशन में आरक्षण पर विवाद हो गया है। इससे जेईएन से लेकर चीफ इंजीनियर तक की विभागीय पदोन्नति कमेटी नहीं होने से 250 अधिकारियों के प्रमोशन अटक गए हैं। जोधपुर डिस्कॉम का मामला हाईकोर्ट तक पहुँच गया है और कोर्ट ने डीपीसी करने पर रोक नहीं लगाई है, लेकिन डीपीसी के रिजल्ट जारी नहीं करने को कहा है। इसके लिए जयपुर व अजमेर डिस्कॉम ने भी डीपीसी रोक दी है। वहीं प्रमोशन नहीं होने से इंजीनियर्स को मौजूदा पद से उच्च पद का अतिरिक्त चार्ज देकर या वर्किंग अरेंजमेंट से पोस्टिंग देकर काम चलाया जा रहा है। राजस्थान में कांग्रेस की परेशानी दिनों दिन बढ़ती जा रही है। पिछले सात दिनों से जयपुर नगर निगम हेरिटेज में जारी धरना खत्म होने के बाद अब मेयर मुनेश गुर्जर ने मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। गुर्जर ने एक ऑडियो जारी कर मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास और पार्षद दशरथ सिंह पर मुनेश की ओर से गोद ली गई बच्ची के पिता पर दबाव बनाने का आरोप लगाया है। मेयर ने रोते हुए कहा कि सिर्फ अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेकने के लिए मंत्री और पार्षद दलित बच्ची के पिता को डराकर और प्रलोभन देकर मेरे खिलाफ एससी एसटी के बयान दिलवाना चाहते हैं। अलवर जिले में किसानों का अनाज सरकारी खरीद पर आधा अधूरा ही खरीदा गया है। हालात ये हैं कि अनाज खरीदने के लिए क्रय विक्रय सहकारी समिति के पास बारदाना नहीं है। इस कारण जिले भर में सरकारी खरीद बीच में ही अटक गई। राजगढ़ में एक महीने से बारदाना नहीं था। बानसूर खरीद का सब सेंटर है, लेकिन यहाँ रजिस्ट्रेशन नहीं कराए गए। इस कारण बानसूर सरकारी खरीद से दूर हो गया। किसानों को परेशान होकर दूर के सेंटर पर जाना पड़ा। क्रय विक्रय सहकारी समिति राजगढ़ के मैनेजर कैलाश मीणा ने कहा कि सत्रह मई को बारदाना खत्म हो गया था, अब तक नहीं मिला है। कम से कम पचास हजार बैग की जरूरत है। अजमेर जिले से मिले पाँच सौ रुपए के सात note reserve bank of India ने नकली बताए हैं। ये नोट पंजाब नेशनल बैंक की ओर से भेजे गए थे। सहायक महाप्रबंधक ने कोतवाली थाने में मामला दर्ज कराया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। आरबीआई जयपुर की सहायक महाप्रबंधक तृप्ति तुसावरा ने रिपोर्ट में बताया कि नवंबर 2022 से माह अप्रैल 2023 की अवधि के दौरान अजमेर जिले से भेजे गए नोट की जांच में नकली नोट पाए गए। बैंक शाखा पंजाब नेशनल बैंक अजमेर की ओर से 500-500 के सात नोट भेजे गए थे। राजस्थान में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। राजस्थान सरकार ने प्रदेश भर में जूनियर अकाउंटेंट के 5190 और तहसील राजस्व लेखाकार के एक सौ अट्ठानवे पदों पर भर्ती निकाली है। इसके लिए 18 से 40 साल तक की उम्र के उम्मीदवार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर 26 जुलाई तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। भर्ती परीक्षा में सिलेक्शन होने पर उम्मीदवार को हर महीने चौवालीस हजार से लेकर उनहत्तर हजार दो सौ रुपये तक की सैलरी दी जाएगी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।